हलो अब्रिवल तो आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं M.I.LED स्मार्ट बल का ये एक स्मार्ट बल है इसका मतलब इसको आप अपनी मोबाइल एप्लिकेशन के थुरू कंट्रोल कर सकते हैं और ये गूगल असिस्टेंट और एलेकसा को भी सपोर्ट करता है शाओमी ने अभी ये स्मार्ट बल जो है ट्राउट फंडिंग के तुरूरी सेल किया था लेकिन अब ये जो बल्ब है वो ओपन सेल में आ चुका है तो इसको आप फ्लिपकार अमेजॉन और म.com से खरी सकते ह तो जो भी बेस्ट वाइग लिंक होगी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप वहां से जाके इस बल्ब को पर्चेस कर सकते हैं तो गाइस बिना किसी टाइम वेस्ट की हम वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं और आप लोगों ने अगर अभी तल हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दिए ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहा हूँ तो गाइस मेरा नाम है नमन आप देख रहे हैं टेख प्लस गैजिस डॉट कॉम लेट्स के साटेड तो गाइस इस तरीके का बॉ देख लेते कि इसके अंधर हमें क्या मिलता है सबसे पह।ाग्स कोलते ही हमें बल्मिल जाता है और इसको हम जो है इस ja कवर से निकाल लेते हैं तो पहला इंप्रेशन मेरा है जो है वह काफी बढ़िया है क्योंकि यह बहुत ही जादा भारी है और मजबूत है इसमें जो है उपर ग्लास नहीं लागा हुआ है यह प्लास्टिक का बना हुआ है तो काफी जादा मजबूत है इसको अभी हम साइड काफी बना है तो हम बोक्स को साइड पर जो इस तरी की अवग का पूरा ठीक का प्लास्टिक है जिसके करनी पूरा बव का यह जवह काफी अच्छा लगता है तो आपको यहां पर लिखा हुआ देखेगा चैना में जो बम रिलीज हुए उसमें यहां पर मीजय हुआ है लि लिखकर इससे सेल किया है उसके साथ है एक डिसपॉइंटिंग चीज जो मुझे लगी वो है इसका होलडर यह नॉर्मल होलडर नहीं है इसके लिए आपको एक अलग से जो है बी 22 करके holder जो है अलग से purchase करना पड़ेगा तो इसको मैंने local market से खरीदा है इसका price मुझे 50 rupees पड़ा है अगर ये holder Xiaomi इस bulb के साथ ही दे देता तो काफी अच्छा होता लेकिन ये इसका cost जादा नहीं है तो इसको आपको अलग से पर्चेस करना पड़ेगा तो अब इसको फटाफट से इसके अंदर fit करके हम देख लेता है कि ये bulb किस तरीकी की रॉशनी हमें provide कर देता है और क्या functionality हमें जो है extra इसमें हमें लेखने को मिल जाती है तो guys मैंने पूरा setup कर लिया है इसको holder वगेरे से connect कर लिया है अब फटाफट से इसको on करके देख लेता है तो गईस इस तरीकी का जो है yellowish color की पहले हमें light मिलेगी first hood पर आई नो पहुत ज़्यादा ही ब्राइट है इसके करण वीडियो की quality में जो glitch वगेरे आ रहा है I'm really sorry for that but इसका brightness control कर सकते है तो मैं इसको फटा-फट से application से connect कर लेता हूँ तब तक के लिए मैं इसके उपर थोड़ा से हाथ रख लेता हूँ सबसे पहले आपको जो है Xiaomi की MI Home करके जो है application ने उसको install करना है और यह application जो है first time जब आप install करेंगे तो आप से कुछ तो भी login, login के लिए पूछेगा तो आपको जो है अपना MI account डाल के इसको इसमें sign in कर लेना है अगर आपका MI account नहीं है तो आपको बनाना ही पड़ेगा तो मैं मेरा phone का जो account है वो उसी से जो है login हो जाएगा तो मैंने इसको sign in कर लिया है तो guys इस तरीके के जो है आपको interface पर सबसे पहले my device का एक option मिलेगा तो आपको सबसे पहले add device करना है और add device में जाके lightning में जाके आपको MI LED जो bulb है उसको add कर लेना है इसको जो है आप normally add नहीं कर सकते है तो इसके लिए आपको एक operation perform करना पड़ेगा बहुत ही simple है वह सबसे पहले आपको जो है LED जो MI LED bulb है उसको main switch से 5 बार on-off करना पड़ेगा उसके बाद जो है आपका device इसमें शो होने लगेगा तो वह जो चीज है वह हम फटा-फट से perform कर लेते हैं तो इसको मैं 5 बार on-off कर लेता हूँ उसके बाद यहां पर आपको एक circular red green type की एक ring मिल जाएगी इसका मतलब यह है कि आपको जो device है वह discoverable हो गया है तो इस तरीकी की जो है आपको lightning मिलेगी और यह automatically connect करना है तो किसी एक router की तुरूँ इसको connect करना पड़ेगा तो यह already connected है तो tap to enter the password आपको इसमें जो आपका Wi-Fi है जो भी router है उसका password डालना पड़ेगा तो guys हमारा bulb जो है वह application से connect हो चुका है तो इस तरीकी का जो है हमें इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पर लिखा हुआ है light bulb 2 यानि कि हमने जो bulb का नाम दिया था वह यहाँ पर आएगा तो directly हम इसको जो है click करके on off कर सकते है तो इस तरीकी से जैसी मैंने off किया है तो वह off हो चुका है उसके बाद यह simple सा interface जो है application हमें दे देता है यह interface ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हैं आप देख सकते हैं ब्राइटनेस बिल्कुल ही डेम हो चुक है तो आप swipe up swipe down करके brightness कंट्रोल कर सकते हैं उसके बाद अगर आपको color चेंज करना है तो आप color भी change कर सकते हो अभी चीज़ पर है हम वह सिर्फ और से white color को ही change करता है यह पू आपको बहुत सारे color का जो है interface देखने को मिल जाएगा और आपके पास option भर भर के हैं तो आप कोई भी color को जो है choose कर सकते हैं मुझे जो एक चीज इसकी लगी है वो यह है कि अगर आप कोई से भी color पर switch करते हैं तो यह जो bulb है वो black नहीं मारता है like smoothly transition जो है इसका बहुत ही smooth है तो यह जो चीज है वो मुझे काफी बढ़िया लगी है तो आपको left right करके color change कर लेना है उसके बाद swipe up swipe down करके जो है आप इसका brightness control कर सकते तो मैं अभी brightness कम पर ही रखता हूँ उसके बाद आपको एक और option यहाँ पर मिल जाता है flow करके यह flow पर करेंगे तो यह जो है gradient color का जो है बिलकुल एक flowing उसमें चल जाएगा तो इसको भी आप जो है control कर सकते है आपको कौन से color में रखना है वो कर सकते हो speed बगए जो है maintain कर सकते हो तो यह जो है अपने आप automatically सारे color को change करेगा तो यह जो चीज है मुझे काफी बढ़िया लगी है M.I.LED को Google Assistant से connect करने के लिए है M.I.Home को अभी मेरा जो device है already connected है अगर आपको scratch से connect करना है तो आपको जो है यह plus वाला जो बटन इसको प्रेस करना है और वहां पर आपको M.I.Home सर्च कर लेना है तो इस तरीकी का जो है आपको जो icon है वो आ जाएगा M.I.Home का इस पर tap कर लेना है और आपको device है वो connect हो जा okay turning off the ceiling light देख सकते हैं आप अपने आप जो है Google Assistant के थुरू इस बल्ब को जो है off कर दिया गया है इसको इसको बार और on करके देखते हैं okay Google turn on my ceiling light sure turning the ceiling light on एक बार आप इसका जो है color change करने के कुश्च करते हैं okay Google change color of my ceiling light into red I hope आप लोगों को यह review वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज गाइस एक लाइक ज़रूर दीजिए क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत जादा मोटिवेट करेगा और भी अच्छी वीडियो बनाने के लिए thank you so much guys for watching this video मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care and peace